नमस्कार, मैं हूं गीतिका पांडे और आप देख रहे हैं मध्य प्रदेश का number one news channel Clean News MP। चलिए देखते हैं मध्य प्रदेश की सभी शाम तक की मुख्य खबरें फटाफट अंदाज में।
भोपाल में पानी की टंकियों में लगेंगे सेंसर्स, कंट्रोल रूम से वॉल्व होगा ऑपरेट, अब व्यर्थ नहीं बहेगा पानी। अमृत दो दशमलव शून्य योजना के तहत अब शहर के सभी पानी की टंकियों में सेंसर्स लगाए जाएंगे। ये कंट्रोल रूम से ऑपरेट किए जाएंगे। ऐसा इसलिए किया जाएगा ताकि टंकियों के भरने के बाद पानी व्यर्थ न बहे। इसके अलावा श्यामला हिल्स जल शोधन संयंत्र पर स्थापित स्कॉडा सिस्टम से शहर की एक सौ इकसठ पानी की टंकियों को जोड़ा गया। छह जून को जबलपुर में नो फ्लाइंग डे, विमानों की कमी के खिलाफ कई पैसेंजर ने यात्रा निरस्त की। विमानों की कमी से जूझ रही जबलपुर में 6 जून को नो फ्लाइंग जोन घोषित किया गया है। वायु सेवा संघर्ष समिति के तत्वावधान में ये विरोध किया जा रहा है, जिसमें बड़ी संख्या में लोग जुड़ रहे हैं। पैसेंजर्स से जबलपुर के हित को लेकर फोन और सोशल मीडिया के माध्यम से समिति के सदस्य संपर्क कर रहे हैं, जिसके बाद कई पैसेंजर्स ने 6 जून की यात्रा निरस्त की है। अब उज्जैन से चलेगा धर्मस्व संचालनालय, आसान होगी सिंहस्थ महाकुंभ की तैयारी। भोपाल के सतपुड़ा भवन में संचालित धार्मिक न्यास और धर्मस्व विभाग का संचालनालय शीघ्र ही उज्जैन में स्थानांतरित होने वाला है। इसे लेकर उज्जैन के सिंहस्थ मेला कार्यालय में तैयारी की जा रही है। संचालनालय उज्जैन में स्थानांतरित होने के बाद प्रदेश की सभी धार्मिक गतिविधियों के आयोजन उज्जैन से तय होंगी। उज्जैन स्टेशन से जयसिंहपुरा तक नया ट्रैक बनने का काम शुरू, प्लेटफॉर्म भी बनेगा। उज्जैन रेलवे स्टेशन से जयसिंहपुरा तक एक नया ट्रैक बिछाने का काम शुरू हो गया है। हरिफाटक पुल के नीचे श्री महाकाल महालोक के सामने ट्रेन का स्टॉपेज होगा। रेलवे ने इसके लिए गदा पुलिया क्षेत्र में रिटर्निंग वॉल भी बना दी है। सिंहस्थ 2028 में नए प्लेटफॉर्म का काफी अधिक उपयोग होगा। ग्वालियर चंबल सबसे गर्म, टेम्परेचर सैंतालीस डिग्री पहुंचा, आंधी बारिश का भी अनुमान। मध्य प्रदेश में भीषण गर्मी पड़ रही है। ग्वालियर चंबल जमकर तप रहे हैं। मौसम विभाग ने अगले चार दिन यानी 22 मई तक ग्वालियर चंबल के साथ निमाड़ के जिलों में भी गर्म हवाएं यानी लू चलने का अलर्ट जारी किया। नॉर्थ ईस्ट राजस्थान के ऊपर एक साइक्लोनिक सर्कुलेशन सिस्टम है, वहां से एक ट्रफ लाइन गुजर रही है। मध्य प्रदेश में वेस्टर्न डिस्टर्बेंस ट्रफ लाइन के साथ एक्टिव है। किसान आंदोलन का असर, मालवा और अमृतसर एक्सप्रेस का रूट बदला, आज ये ट्रेन होंगी प्रभावित। अंबाला मंडल के शंभू स्टेशन पर बने समय से किसानों का आंदोलन चल रहा है, जिसके चलते हर दिन दर्जनों ट्रेन को अपना रूट बदलना पड़ता है। इस ट्रेन में इंदौर रेलवे स्टेशन से चलने वाली मालवा और अमृतसर एक्सप्रेस भी शामिल हैं। करीब महीने भर से अधिक समय हो गया, लेकिन अब तक आंदोलन खत्म नहीं हुआ। इधर मालवा एक्सप्रेस को जाखलधुरी लुधियाना स्टेशन होकर रवाना किया जा रहा है।
नरसिंहपुर के गोटेगांव पहुंचे सीएम डॉक्टर मोहन यादव। मध्य प्रदेश के सीएम मोहन यादव रविवार को नरसिंहपुर जिले के गोटेगांव पहुंचे, जहां उन्होंने कैबिनेट मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल के भतीजे और पूर्व राज्य मंत्री जालम संघ के बेटे मणि नागेंद्र पटेल की प्रथम पुण्यतिथि पर आयोजित भागवत कथा में सम्मिलित होकर पुष्पांजलि अर्पित की। बीएसएफ में निकली एक सौ इकतालीस पदों पर भर्ती, अधिसूचना जारी, 16 जून तक करें आवेदन। बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स ने ग्रुप सी और ग्रुप बी पदों पर भर्ती निकाली है। इस संबंध में बीएसएफ ने नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पैरामेडिकल स्टाफ, एसएमटी वर्कशॉप और वेटरनरी स्टाफ के लिए एक सौ इकतालीस पद रिक्त हैं। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार 16 जून तक ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। केंद्र सरकार की खास स्कीम, छात्रों को मिलेगी सवा लाख की छात्रवृत्ति। पीएम यशस्वी स्कॉलरशिप स्कीम का मुख्य उद्देश्य गरीब और पिछड़े वर्ग के परिवार के विद्यार्थियों को हायर एजुकेशन के लिए प्रोत्साहित करना है। सरकार नवीं से दसवीं के छात्र छात्राओं को पिछहत्तर हजार रुपए की आर्थिक सहायता प्रदान करती है। वहीं ग्यारहवीं और बारहवीं के विद्यार्थियों को सवा लाख रुपए की आर्थिक सहायता सरकार के द्वारा दी जाती है। बम के खिलाफ जांच रिपोर्ट सौंपने पुलिस ने मांगा समय। इंदौर में कांग्रेस छोड़कर भाजपा में शामिल हुए अक्षय कांति बम को लेकर पुलिस ने समय मांगा है। इसमें अफसरों ने अपनी तरफ से रिपोर्ट सबमिट करने के लिए तीस दिन की अवधि मांगी। कोर्ट ने उन्हें एक मौका देते हुए अगले माह की दस तारीख तक अपनी पूरी कार्रवाई और पेन ड्राइव सहित जांच रिपोर्ट देने की बात कही।
तो ये थी शाम तक की मुख्य खबरें। रोजाना ऐसे ही मध्य प्रदेश से अपडेट रहने के लिए Clean News MP को अभी सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल न भूलें। धन्यवाद।